नमस्कार, इस वीडियो में हम pull back feature eoffice में कैसे यूज़ करते हैं, इसे एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। हमारे पास एक फ़ाइल है E23। अब हम इसमें एक ग्रीन नोट ऐड करेंगे और ग्रीन नोट ऐड करने के बाद अब हम इसे एक ABC user को सेंड करेंगे। यहाँ हम अपने ABC user को मेंशन करेंगे और सेंड पे क्लिक करके सेंड कर देंगे। अब यदि हमें लगता है कि हमें अपने ग्रीन नोट में कुछ करेक्शन करना था या वो फाइल हमें ABC की जगह XYZ user को भेजनी थी, तो ये हम कैसे करेंगे, आइए देखते हैं। हम सेंड पर जाएंगे और यहाँ हमारी file E23 के आगे एक PULL BACK का आइकन आ रहा है। यह आइकन उन्हीं फाइल्स के सामने आएगा जो अभी तक यूज़र के द्वारा खोली नहीं गई हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, एक पॉपअप आएगा जिसमें हम अपना PULL BACK करने का रीज़न देंगे। अब हम अपने इनबॉक्स में जाके देखेंगे, हमारी file E23 यहाँ पर दिख रही है और यहाँ पर हम अगर कुछ करेक्शन अपने ग्रीन नोट में करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं और साथ के साथ यहाँ पर अब हमें वो file ABC की जगह XYZ user को भेजनी थी, तो यहाँ हम उस यूज़र को मेंशन करेंगे और सेंड पर क्लिक कर देंगे। धन्यवाद।